नमस्कार, मैं हूं अभिषेक, आप देख रहे हैं Money9। अमेरिका में लगातार दो तिमाही में जीडीपी ग्रोथ निगेटिव आई है। तकनीकी तौर पर देखा जाए तो अमेरिका आर्थिक मंदी की चपेट में आ चुका है, लेकिन दिलचस्प बात यह है कि अमेरिका में आर्थिक मंदी आने के संकेत मिलने के बाद भी भारतीय शेयर बाजार लगातार सरपट दौड़ रहे हैं। BSE Sensex आज सत्तावन हजार पाँच सौ पाँच सौ सत्तर अंक की ऊंचाई पर और NSE Nifty सत्रह हजार एक सौ अट्ठावन अंक पर बंद हुआ है। संदीप जी, आ, कहा जाता है कि अमेरिका को छींक आती है तो पूरी दुनिया को जुकाम हो जाता है, लेकिन आज हम यहाँ उल्टा देख रहे हैं। भारतीय शेयर बाजार लगातार ती, तीन दिन से जो है वो एकदम ऊंचाई की तरफ, आसमान की तरफ भागे जा रहा है, जबकि मंदी की अमेरिका को कहते हैं, अमेरिका में अगर मंदी है तो सब लोग डर जाते हैं और लेकिन तो ये सब कुछ इतना डर है, मंदी की बातें कही जा रही हैं, उसके बाद भी भारतीय बाजार भाग रहे हैं।
हम्म।
तो अब सबके मन में सवाल है कि आखिर बाजार भाग क्यों रहा है ये?
आप खुश है ना?
नहीं, मैं तो खुश हूँ।
<laughs> तो खुश रहिए, एंजॉय कीजिए, क्योंकि तीन दिन की जो तेजी हुई है, देखिए आप जो मंदी की बात करें ना, ये हर कोई जानता था कि मंदी आएगी। और सबसे अच्छी बात जो एक क्या कहते हैं ना कि रेगुलेटर जो होता है, जैसे कहते हैं ना कि किसी प्रमोटर को किसी कंपनी के बारे में सबसे बेहतर पता होता है, ऐसे ही किसी सेक्टर के रेगुलेटर को शायद उस सेक्टर के बारे में सबसे बेहतर पता होता है। तो अगर इस यूएस का जो फेडरल रिजर्व है उसके चेयरमैन को या फेडरल रिजर्व को इस चीज़ का भनक थी या अंदाजा था या वो उनके जहन में था कि मंदी आने वाली है, तो वो समझ रहे हैं उस चीज़ को कि हाँ अगर मंदी आने वाली है तो उसको कैसे रोकना है या उस चीज़ से कैसे बचना है। और यही आप देखिए यूएस फेड की जो कमेंट्री आई थी, जो फैसला आया था ब्याज दरों को बढ़ाने का, उसके बाद ये साफ झलक रहा था कि उन्होंने पहले भी कहा था कि हमें पता है कि हाँ भनक उनको है कि अगर वो ब्याज दरें बहुत तेजी से बढ़ाएंगे तो उससे मंदी आ सकती है। तो अभी भी उनका यही कहना है कि नो डाउट दो टेक्निकली आपके जो दो क्वार्टर के नंबर अगर नेगेटिव साइड में आ गए तो मंदी में आप हैं, लेकिन देखिए इसमें दो बातें हैं। पहली बात तो आप माइनस वन पॉइंट सिक्स परसेंट ये आपका अनुमान था कि इतना आपका जीडीपी ग्रोथ नेगेटिव में आ सकता है, लेकिन उतना आया नहीं, एक परसेंट के नीचे का आंकड़ा आया। दूसरी ओर फेड इस चीज को मानने के लिए तैयार नहीं है। तो ऐसा नहीं है कि वो एरोगेंट हैं या इस चीज़ से वो नज़रअंदाजी कर रहे हैं या बचना चाह रहे हैं या वो चूक रहे हैं किसी चीज़ से, उनको भी भनक है इस चीज़ की कि अगर ब्याज दरें बढ़ रही हैं तो जाहिर सी बात है महंगाई जब होती है तो कंज्यूमर अपना हाथ रोकता है, वो इतना खर्च नहीं करता है, जो डिमांड है उसमें कमी आती है, खपत में कमी आती है, और यूएस की इकॉनमी तो खपत वाली इकॉनमी है, तो जाहिर सी बात है उसका असर ज़रूर आएगा, वो उस चीज़ का संदर्भ में ले रहे हैं। लेकिन ये रिसेशन बन जाएगा ऐसा वो नहीं कह रहे हैं, क्योंकि उनको ये भी पता है कि अगर जरूरत पड़ी तो वो कुछ और भी कदम उठा सकते हैं जिससे रिसेशन को रोका जाए या तो फिर ग्रोथ को या तो फिर खपत को बढ़ाया जा सके। तो उस लिहाज से अच्छी बात यह है कि रेगुलेटर को इस चीज़ का पता है कि हाँ मंदी आने वाली है, उससे बचना कैसे है, उसके कदम भी उन्होंने पहले से अपने मन में बना लिए होंगे कि अगर कोई बहुत ज़्यादा आपातकालीन स्थिति आती है तो उसके लिए वो तैयार हैं। और उन्होंने ये भी कहा है कि अब हम डेटा ड्रिवन रहेंगे। जैसे हम कल भी डिस्कस कर रहे थे कि जैसे जैसे महंगाई के आंकड़े आएंगे वैसे ही हम ब्याज दरें बढ़ाएंगे। अगर ब्याज महंगाई बहुत ज़्यादा है, नौ परसेंट के पार चली गई, कई दशकों के ऊपर के ऊंचाई पर पहुंच गई है, तो जाहिर सी बात है कोई भी महंगाई को काबू करने के लिए कदम उठाएगा। लेकिन इसका मतलब ये नहीं है कि उसी रफ्तार पे उसी कड़े रुख के साथ वो आगे बढ़ते रहेंगे। अगर महंगाई नीचे आएगी तो वो कह रहे हैं हम अपना क्वांटम नीचे लेके आएंगे, उसमें कोई ऐसी बात नहीं है। तो उस लिहाज से देखा जाए मंदी है, आपकी बात सही है कि टेक्निकली हम दो क्वार्टर से नेगेटिव जीडीपी ग्रोथ दिखा रहा है यूएस, लेकिन इसका मतलब ये नहीं है कि वो आ, आगे भी इस तरह के रुझान देखने को मिलेगा। और वो आंकड़ों में देखने को मिल भी रहा है कि जैसा बाजार अनुमान कर रहा था उससे कम नेगेटिव ग्रोथ देखने को मिल रही है। तो हो सकता है कि एक क्वार्टर और भी नेगेटिव आ जाए, कोई ऐसा हैरानी वाली या कोई आशंका की बात नहीं उसमें। लेकिन हाँ, ये कंटिन्यू रहेगा और बहुत ज़्यादा नेगेटिव में पहुंच जाएगा यूएस का, यूएस की जो इकोनॉमी है, ऐसा डर नहीं है, ऐसी आशंका नहीं है। वो खुद अगर फेड बोल रहा है तो फिर आप उससे ज़्यादा चिंतित मत होइए।
मतलब कुछ सपोर्ट जो है इस आशंका को ख़त्म करने में यूएस के जो रोजगार के आंकड़े हैं या जो आ, हाँ जो कंज्यूमर कॉन्फिडेंस के आंकड़े हैं वो सपोर्ट कर रहे हैं कहीं ना कहीं इस चीज़ को।
हाँ, इकोनॉमी तो मजबूत है ही। देखिए, मांग मजबूत है, लेबर मार्केट वहाँ पे मजबूत है, लगातार जो नौकरियां हैं वो बढ़ती हुई दिख रही हैं।
हाँ मजबूत।
अगले हफ्ते या उसके बाद फिर से जो रोजगार के आंकड़े हैं वो भी आते हुए दिखेंगे। तो उस लिहाज से देखा जाए, देखिए आपको इस चीज़ को समझना है कि क्या ये जो महंगाई है वो डिमांड ड्रिवन है या सप्लाई ड्रिवन है। इस बार की जो महंगाई है वो डिमांड ड्रिवन नहीं है, यानी कि मांग बढ़ती है, चीज़ें कम होती हैं, मांग बढ़ती है, उस वजह से आपकी महंगाई बढ़ती है, तो वो वाला फैक्टर नहीं है। इस बार क्या हुआ है, सप्लाई कम है, जिस वजह से आप देख रहे हैं कि महंगाई जो है बढ़ती हुई दिख रही है। और सप्लाई क्यों कम है, वो कुछ ऐसे फैक्टर्स हैं जो आपके बस में नहीं है और जो हमेशा या हर साल नहीं होते हैं।
जियो पॉलिटिकल जो नहीं रहने वाले
जियोपॉलिटिकल टेंशन हुए, वॉर हुआ या क्रूड जो उछल रहा है, तो उस लिहाज से देखा जाए कि कुछ ऐसी चीज़ें हैं जब ये दुरुस्त हो जाएंगी तो आपकी महंगाई अपने आप नीचे आती हुई दिखेगी। हम कल भी डिस्कस कर रहे थे कि कमोडिटी प्राइसेस नीचे आ रहे हैं, तो देखिए नॉर्मलाइज तो चीज़ें होंगी, हमेशा तो ऊपरी स्तर पे नहीं रहेंगी।
नीचे आ रहे हैं। हाँ एक जैसा नहीं रहेगा।
तो उस लिहाज से देखा जाए इस चीज़ को फेड भी मान रहा है कि हाँ आगे गुंजाइश है कि जो कीमतें हैं वो नीचे आएंगी कमोडिटीज़ की और उससे महंगाई ईज ऑफ होगी, और उसी वजह से वो अपना जो दरें बढ़ाने का जो रफ्तार है वो थोड़ी सी कम करेंगे, रोकेंगे, धीमे पड़ते हुए दिखेंगे और उसी चीज़ को बाजार फैक्टर इन करके चल रहे हैं। और देखिए एक चीज़ मैं लगातार आपसे कह रहा हूँ, कई दिन हो जाएंगे आप भी कहेंगे कि बार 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 एक ही चीज़ बोल बोल के कैसे आप बोल लेते हैं कि बाजार इस चीज़ को फैक्टर इन कर चुका है, मंदी आनी है, बाजार इस चीज को मान चुका है। आप ये आंकड़ा आज देख रहे हैं, बाजार इस चीज को दो चार पांच छह महीने पहले से ही भांप चुका है और आगे जो छह महीने होने वाला है उसको भी बाजार कहीं ना कहीं इस भाव में डिस्काउंट कर चुका है।
तो उस लिहाज से हमारे सामने नंबर्स बाद में आते हैं, बाजार उसको पहले फैक्टर इन करने की कोशिश करता है, पहले भांप लेता है।
पहले।
और ये जो ब्याज दरें बढ़ रही हैं या ये मंदी में जाना है, ये तो हर कोई बोल रहा है ना कि इस साल के अंत तक होना है, तो भाव में तो पहले ही आ चुका है वो। अब आगे क्या होगा, अब जैसे हमारे लिए ही है, अब आरबीआई क्या करेगा, ये इंपॉर्टेंट है। जो नहीं हुआ है बाजार उस पर ज्यादा फोकस करता है, जो हो चुका है वो तो ऑलरेडी भाव में है, बाजार उस चीज को भी भाव में लाने की कोशिश करता है जो हो सकता है। तो यही बाजार की ब्यूटी है, ये खूबी है, जिस वजह से हम देखते हैं कि कुछ लोग बहुत पैसा बनाते हैं, कुछ लोग बहुत ज्यादा गंवाते हैं।
जैसे आपने कहा कि बाजार जो है वो आगे की जो है वो पहले ही भांप लेता है, तो अब जो तेजी हम अगर बाजार में देख रहे हैं तो क्या बाजार ने भांप लिया कि आगे चलकर अब जल्दी सब कुछ नॉर्मल, जैसे यूक्रेन और रूस का युद्ध है उसको भी अब लगभग पाँच छः महीने होने को आ गए हैं, तो क्या अब लग रहा है कि जल्दी वो ख़त्म हो सकता है?
देखिए, जिस तरह की तेज़ी हमने दिखाई है, हम आपको कह रहे थे कि जून में हमने पंद्रह एक सौ तिरासी के आसपास का लो बनाया था, वहाँ से अब आप सत्रह एक सौ पचास के ऊपर ऑलमोस्ट आपने दो हज़ार पॉइंट के आसपास की तेज़ी निफ्टी पे देखी है।
सत्रह एक सौ दो हज़ार
बहुत तेज़, बहुत हमने जल्दी चाल चली है। तो उस लिहाज से देखा जाए तो मैं ये कहूँगा कि बाज़ार को थोड़ा सा थमना चाहिए, रुकना चाहिए, थोड़ा सा यहाँ पे कंसोलिडेट करना चाहिए, क्योंकि क्या है ना कि आप जो कह रहे हैं कि ये तेज़ी बरकरार रहेगी नहीं रहेगी, अब हर किसी के मन में ये सवाल है कि क्या सब कुछ ठीक हो गया है या ठीक होने वाला है। ये इस चीज़ पे डिपेंड करेगा कि आपके जो नतीजे आ रहे हैं कंपनियों के वो कैसे रहते हैं, क्योंकि आखिरकार आप देखिए पूरा जो दारमदार है वो इसी चीज़ के ऊपर है कि कंपनियां मुनाफा कितना कमाती हैं, उस मुनाफे के आधार पर फिर आपके जो प्राइजेस हैं वो तय होते हैं और उसी 50 स्टॉक्स जो निफ्टी के हैं उनके बेसिस पर निफ्टी का लेवल बनता है। तो उस लिहाज से आप उसमें सारी चीज़ें जोड़ लीजिए, आप उसमें क्रूड जोड़ लीजिए, आप उसमें आपका रुपया जोड़ लीजिए, बाकी तमाम जितने भी फैक्टर्स हैं कमोडिटी के प्राइजेस जोड़ लीजिए, वो सब इसी चीज़ इशारा करना चाहिए कि कंपनियों की जो अर्निंग्स हैं, जिसे हम मुनाफा कहते हैं, क्या वो बढ़ रहा है। अगर बढ़ेगा वही बाजार को सपोर्ट करेगा, जिस वजह से हम कहेंगे कि वैल्यूएशन महंगे नहीं है। वैल्यूएशन महंगे कब नहीं होंगे? जब कंपनियां ज़्यादा कमाएंगी और प्राइस उस हिसाब से मूव करेंगे। अगर प्राइस ज़्यादा है, कमाई कम है, तो जाहिर सी बात है फिर आप कहेंगे कि वैल्यूएशन ज़्यादा है। तो उस लिहाज से हर चीज़ एक ही तरफ इशारा कर रही है कि आपकी जो कंपनियों के नतीजे हैं वो अच्छे रहने चाहिए। अब वो ग्लोबल संकेतों की वजह से आपके बाजार चल रहे हैं या किस वजह से क्या हो रहा है उससे कोई मतलब नहीं है, कंपनियों के नतीजे अच्छे रहने चाहिए, इसी के ऊपर दारमदार है। हम बहुत तेज़ी से पिछले कुछ दिनों में बढ़े हैं, तो उस लिहाज से एक पॉज, एक कंसोलिडेशन मार्केट्स में आना जरूरी है। तो उस लिहाज से अब यहाँ से जो नंबर्स आएंगे कंपनियों के या फिर ग्लोबल क्यूज जो हैं वो बहुत इंपॉर्टेंट है कि वो हमें कहीं ना कहीं सपोर्ट प्रोवाइड करे, क्योंकि अब जो हो सकते हैं ना मूव बाजार में जो मूव्स हैं वो काफ़ी वाइल्ड हो सकते हैं, ऊपर की ओर भी और नीचे की ओर भी।
नीचे की ओर
जो तीव्रता है, जो शार्पनेस है, जो जिसे हम चॉपीनेस कहते हैं मार्केट में, वो कहीं ना कहीं आने की आशंका बहुत ज़्यादा है, क्योंकि अगला हफ्ता भी आप देखें आरबीआई की पॉलिसी आने वाली है। तो उस लिहाज से देखा जाए आपको अब बहुत संभल के, बहुत सतर्कता से चलना है। आपने ठीक है अच्छी अच्छी बातें डिस्काउंट कर ली भाव में, शॉर्ट कवरिंग भी हो गई, आप कह रहे हैं कि जितने मंदी वाले मंदी की पोजीशन बना के खड़े थे वो भी कट गए, जिस वजह से आप देख रहे हैं कि सत्रह हज़ार एक सौ भी पार हो गया।
निकल लिए,
कल हम सत्रह हज़ार के नीचे बंद हुए थे, आज हम सत्रह एक सौ पचास के भी ऊपर बंद हो गए।
हम सत्रह से ऊपर निकल गए,
तो उस लिहाज से देखा जाए तीन महीने की ऊंचाई पर आप पहुंच गए हैं।
उस तरह की खबरें, उस तरह का सपोर्ट, उस तरह का आपके नतीजों में जो एक्शन है, आपकी इकोनॉमी में जो दम है, वो दिखना चाहिए।
आ, एक बात और जो जुलाई के लिए हम लोगों ने बात की थी कि क्या बाजार अपना इतिहास दोहराएगा कि जुलाई में भी रिटर्न अच्छा देगा, तो अभी एक खबर पढ़ के आया हूँ कि जुलाई में भी बाजारों ने आठ परसेंट के करीब रिटर्न दिया। चलिए, मतलब इसने अपना रिकॉर्ड कायम रखा है, लेकिन अगले हफ्ते बाजार क्या क्या रुख रहेगा? क्या ये तेजी हमें अगले हफ्ते भी देखने को मिल सकती है और अगले हफ्ते के लिए कौन से ट्रिगर्स हैं जिन पर हमें नज़र रखनी चाहिए?
हम्म। देखिए, सबसे इंपॉर्टेंट जैसे मैंने कहा आरबीआई की पॉलिसी आने वाली है। अब इसमें बाजार इस चीज़ को फैक्टर इन कर चुका है कि ना तो 50 बेसिस पॉइंट दरें बढ़ेंगी, ना 40 बेसिस पॉइंट बढ़ेंगी। अब क्या 35 बेसिस पॉइंट या 25 बेसिस पॉइंट यानी कि एक चौथाई फीसदी या 0.35% से ब्याज दरें बढ़ती है नहीं बढ़ती हैं, और आरबीआई की कमेंट्री किस तरह की आती है।
उससे ज़्यादा
अक्टूबर से महंगाई नीचे आनी है, हर कोई जानता है, गवर्नर साहब को हम सुन चुके हैं। अब गवर्नर साहब क्या बोलते हैं जहां तक हमारी बात है, क्योंकि हमारे लिए दिक्कत की बात क्या है अभिषेक, 109 डॉलर का क्रूड अभी भी है, तो वो हमारे लिए दिक्कत की बात है, क्योंकि हमारी जो पचासी परसेंट के आसपास इंपोर्ट डिपेंडेंसी है वो बहुत दिक्कत की बात है।
इम्पोर्टेंट
हमारे मैन्युफैक्चरिंग कहीं ना कहीं उसी के ऊपर डिपेंड करता है, और फिर दारमदार वहीं पे आएगा कि जब आप इतना कच्चा तेल महंगा इंपोर्ट करते हैं जो आपकी लागत को इम्पैक्ट करता है, तो फिर कंपनियों के मुनाफे कहाँ जाके आएंगे। मुनाफा बढ़ेगा कंपनियों का, वही कहीं ना कहीं डिसाइड करेगा कि बाजार की जो प्रदर्शन है, जो तेज़ी का जो चाल है, वो कहीं ना कहीं बरकरार रहता है कि नहीं रहता।
कैसा रहे
आरबीआई की पॉलिसी होगी, ग्लोबल संकेत बहुत इंपॉर्टेंट है। यूएस के मार्केट्स हम देख रहे हैं, आप कह रहे थे कि हम टेक्निकली रिसेशन में चले गए, उसके बावजूद भी कल डाउ 332 अंकों की मजबूती के साथ बंद हुआ है। तो उस लिहाज से देखा जाए अब ग्लोबल क्यूज किस तरह के रहते हैं। आज हमारा रुपया देख लीजिए, इक्यावन पैसे की मजबूती थी, सेवेंटी नाइन रुपीज़ ट्वेंटी फाइव पैसा, उनासी रुपये पच्चीस पैसे पे आज हम बंद हुए हैं। क्रूड अब थोड़ा सा डराने लगा है, 110 डॉलर के आसपास आ गया है, 110 के ऊपर जाता है और खुदा ना खास्ता कभी 120 के ऊपर चला गया तो फिर हम कहीं ना कहीं गिरावट के लिए तैयार हो जाएंगे या मुनाफा वसूली बाजार में हावी हो जाएगी।
फिर दोबारा
अगले हफ्ते ऑटो सेल्स के नंबर्स आ जाएंगे एक अगस्त को, साथ ही साथ मानसून कैसा रहता है ये बहुत इंपॉर्टेंट है, क्योंकि मानसून के ऊपर, ग्रामीण भारत के ऊपर कई लोगों की नज़र टिकी हुई है, क्योंकि अब हमारा जो दारमदार है वो इसी के ऊपर है कि क्या ग्रामीण क्षेत्र से मांग आती है नहीं आती है। ऑटो बिक्री भी उस चीज़ का इशारा करती है।
एफएमसीजी, ऑटो आपका सब उसी पे ही डिपेंड है।
हाँ, और उसके साथ साथ अगस्त के पहले हफ्ते में जीएसटी काउंसिल की भी एक बैठक होने वाली है।
अच्छा,
वो क्या करते हैं, क्योंकि अगर वो कोई भी जीएसटी की किसी उत्पाद में जीएसटी बढ़ाते हैं तो जाहिर सी बात है फिर उसका महंगाई पे असर देखने को मिलता है।
जैसे
ट्रेड बैलेंस यानी कि इंपोर्ट एक्सपोर्ट के आंकड़े भी आने वाले भारत के, और उसके साथ साथ बैंक ऑफ इंग्लैंड की पॉलिसी भी आने वाली है। कुछ अहम इवेंट्स हैं जिसके इर्द गिर्द बाजार अगले हफ्ते चलेगा।
जो पूरे आ, संदीप जी, आज पेटीएम के विजय शेखर शर्मा ने कहा है कि सितंबर 2023 तक उनकी कंपनी जो है ऑपरेटिंग प्रॉफिटेबिलिटी में आ जाएगी, मतलब ऑपरेशन प्रॉफिट वो हासिल कर लेगी। आज इतना बड़ा बयान आया, उसके बावजूद पेटीएम का शेयर लगभग पौने छः फीसदी टूटकर बंद हुआ है। तो क्या आ, बाजार आ, उनकी शर्मा जी की बातों पे भरोसा नहीं कर रहा है?
नहीं, मुझे आप ये बताइए, मैं आपको बार बार कह रहा हूँ कि बाजार कोई भी कंपनी है, कॉर्पोरेट जो है उनके मुनाफे के ऊपर चलता है। क्या आप किसी विजय शेखर शर्मा जी के कहने पे चलेंगे? नहीं। मैं किसी विजय शेखर शर्मा जी के कहने पे शेयर खरीदूंगा?
नहीं।
नहीं। हाँ, वो क्या कहते हैं, वो प्रमोटर है कंपनी के, जाहिर सी बात है उनको सबसे बेहतर पता है कि उनकी कंपनी कैसे परफॉर्म कर रही है, वो हमें आंकड़ों में दिख जाता है, उनके कहने की ज़रूरत नहीं है। वो एक होप दे रहे हैं कि हाँ सितंबर 2023 तक हम अबिडा पॉजिटिव यानी कामकाजी मुनाफे में आ जाएंगे। अच्छी बात है, ये हम पहले भी सुन चुके हैं। तो ये पेटीएम में हो क्या रहा है ना, होप वर्सेस रियलिटी वाला केस है ये, कि आपको उम्मीद ये है कि ये कंपनी मुनाफे में आ जाएगी, जैसे इनके प्रमोटर विजय शेखर शर्मा कह भी रहे हैं, और रियलिटी ये है कि अभी वो थोड़ा सा दूर है, कम से कम नहीं तो एक डेढ़ साल हम वहाँ से दूर हैं कि वो नंबर्स कब आते हुए दिखेंगे वैसे, क्योंकि इनके आ, वैसे देखा जाए तो आ, जो ग्रॉस मर्चेंडाइज वैल्यू है वो बढ़ती हुई दिख रही है, इनके मंथली जो ट्रेडेबल यूजर्स हैं उसकी संख्या में बढ़ोतरी हो रही है, वो हम Q1 के नंबर्स पहले भी डिस्कस कर चुके हैं, जिन्होंने पहली तिमाही का ऑपरेशनल अपडेट दिया था। लेकिन दिक्कत की बात है कि अभी भी वो रियलिटी में नहीं बदला है। तो मैं ये नहीं कह रहा हूँ कि ये कंपनी खराब है, क्योंकि भाव के लिहाज से देखा जाए जब पाँच सौ ग्यारह रुपये का लो इसने लगाया था, उसके बाद से हमने भी डिस्कस किया था कि म्यूचुअल फंड्स ने भी और एफ I S ने भी खरीदारी करी है।
उससे हाँ, सात सौ रुपये और एफ I ने भी हिस्सेदारी बढ़ाई
तो उस लिहाज से देखा जाए, देखिए बाजार में दो चीज़ें बहुत इंपॉर्टेंट होती है। एक होता है कि एक चीज़ अच्छी है कि कारोबार अच्छा है, ग्रो कर रही है, लगातार मुनाफा बढ़ रहा है। दूसरी चीज़ अच्छी होती है भाव से, कि भाव के हिसाब से अच्छा हो गया। अब पेटीएम में क्या हुआ, देखिए पेटीएम मुनाफे में तो नहीं आ गया जो एफ ने खरीदारी करना शुरू कर दिया, म्यूचुअल फंड ने क्यों खरीदारी करनी शुरू कर दी? क्योंकि भाव आप देखिए 2150 वाला शेयर जो आप एक समय लेने के लिए तैयार थे आईपीओ में, वो अब पाँच सौ रुपये में आ गया।
पाँच सौ रुपये में मिल रहा है, पाँच सौ रुपये में,
तो पाँच सौ रुपये पे अगर आप खरीदा, मान लीजिए साढ़े पाँच सौ रुपये भी खरीदा आपने, तो उस लिहाज से आईपीओ के प्राइस से पचहत्तर परसेंट नीचे आपने ये वो शेयर खरीदा है, तो उस लिहाज से भाव के लिहाज से वो अच्छा है। और साढ़े पाँच सौ ग्यारह रुपये वाला शेयर अगर आपने साढ़े सात सौ रुपये तक आता हुआ देखा है, तो लगभग लगभग आपने पचास परसेंट का रिटर्न कमा लिया।
बिल्कुल,
तो पचास परसेंट रिटर्न आने के बाद अगर थोड़ा सा शेयर नीचे आ भी जाता है, उसमें जिस दिन मुनाफा वसूली हुई उससे पहले विजय शेखर शर्मा जी बोल देते हैं, तो उसको जोड़ने का क्या मतलब हुआ? मैं तो नहीं कहूंगा कि किसी विजय शेखर शर्मा जी ने आके बयान दिया उसके बावजूद भी शेयर गिर गया, ऐसे नहीं जोड़ना चाहिए। आपको कभी भी कोई चीज़ शेयर बाजार में जब भी आप देखिए निवेश करते हैं, या तो आप प्रॉफिटेबिलिटी देखिए, कंपनी ग्रोथ कैसी है, उसका ईपीएस कैसा है, पीई रेशो कैसा है, वैल्यूएशन कैसे है, बैलेंस शीट कैसी है उसकी, या तो फिर आप उस हिसाब से चलिए कि उसके वैल्यू कितनी है उस कंपनी में। एक या तो ग्रोथ देखिए या फिर वैल्यू देखिए, दो ही तरह के निवेश के फंडे हैं जहां तक स्टॉक मार्केट की बात है।
या वैल्यू
तो वैल्यू बहुत अच्छी बन गई है इस कंपनी में, और इनके जो नंबर्स आ रहे हैं, अपडेट्स आ रहे हैं, वो भी ये इशारा कर रहे हैं कि अगर ये इसी रफ्तार पे चलते रहे तो शायद जैसे विजय शेखर शर्मा जी कह रहे हैं सितंबर 2023 तक वो पूरा होने की उम्मीद थोड़ी सी बढ़ने लगी है, जिस वजह से आप देखिए एफ I S भी और म्यूचुअल फंड्स भी इसमें अब खरीदारी करना शुरू कर चुके हैं।
कह रहे हैं वो पूरा हो सकता है, पूरा हो सकता
तो आपको करना क्या है, देखिए इंपॉर्टेंट यहाँ पे टेक अवे क्या है कि आप ये मत सोचिए कि किसी ने अगर साढ़े पाँच सौ या पाँच सौ ग्यारह रुपये पे ले लिया तो मैं साढ़े सात सौ रुपये पे भी ले लूँ, वो आपको नहीं करना है। आपको जब भी लेना है नीचे लेना है, आपने लेवल्स तय कर लीजिए। नीचे में जब आप खरीदें तो आपको साढ़े छः सौ, छः सौ रुपये के आसपास खरीदें, ऊपर में साढ़े सात सौ, आठ सौ रुपये के आसपास आए तो आपको मुनाफा बुक करना है। ये वो शेयर नहीं है जो आपको मल्टी बैगर बनता हुआ दिखेगा, जो आपको बहुत ज़्यादा रिटर्न्स दिला देगा, वैसी उम्मीद आप मत करिए।
भले ही कुछ ब्रोकर्स की रिपोर्ट आई, हमने भी डिस्कस किया था कि दौलत कैपिटल ने बोला कि चौदह सौ रुपये का लेवल आ जाएगा, तो उस लिहाज से तो ये शेयर दो ढाई गुना हो जाएगा। तो वैसी उम्मीद आप मत करिए, इसमें आप इसी तरह से निवेश करिए कि आपको जब मुनाफा हो आप उसमें निकल जाइए, लोअर लेवल्स पे खरीदें। हाँ, या तो फिर एक तरीका ये हो सकता है कि आप इसमें पैसा वो लगा दीजिए जो आपको लगा के भूल जाना है, पाँच साल तक छोड़ दीजिए, फिर आप देखिए कि किस तरह के रिटर्न्स बनते हैं।
भूल जाना पाँच। अभी इनका Q2 रिजल्ट आना है तो उससे भी थोड़ी सी तस्वीर, हाँ तो उससे भी तस्वीर साफ हो जाएगी कि विजय शेखर शर्मा जी की बातों में कितना दम है।
हाँ, अगले हफ्ते आ जाएंगे इनके रिजल्ट्स। कितना दम है।
आ, अगर आप भी कोई स्पेशल शेयर या अपने किसी खास शेयर के बारे में जानना चाहते हैं या स्टॉक मार्केट से जुड़ी कोई खास जानकारी आप हमसे जब हासिल करना चाहते हैं तो आप हमें नीचे कमेंट बॉक्स में लिखकर पूछ सकते हैं। हम अपने अपने एक्सपर्ट से आपको उसका जवाब देने की कोशिश करेंगे। और आ, आप हमारे Money9 ऐप को जा आपको पता है कि आ चुका है तो आप उसे डाउनलोड करिए और डाउनलोड करवाइए। और आप हमें Facebook, Instagram और Twitter पे फॉलो कर सकते हैं। आप हमें हमारा प्रोग्राम देख रहे हैं उसके लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद। संदीप जी आपका भी बहुत बहुत धन्यवाद।
Thank you.